Hello friends, welcome to Literary Scholar channel. और अभी हम जो हैं यहाँ पे आज वेनसडे है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी आपको इस पे इस चैनल पे शेड्यूल शेयर कर दिया है कि किस तरीके का शेड्यूल होगा, आ, किस दिन कौन सा वीडियो आएगा। तो अभी उसी लिए आज वेनसडे है तो आज एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं। एक वीडियो ऑलरेडी पढ़ चुका है और जो आज का वीडियो है वो आ, उसके आगे का पार्ट कंटिन्यू करते हैं, Rape of the Lock Canto 5। अगर आप नए हैं चैनल पे और अगर आप नहीं अभी अभी इसको सब्सक्राइब किया या चैनल को देख रहे हैं तो Rape of the Lock के पाँचों कैंटो के एक्सप्लेनेशन पड़ गए हैं। पाँच कैंटो 5 का कुछ पोर्शन बचा हुआ था जिसको मैं कंप्लीट कर रही हूँ। अगर आपको बाकी के कैंटो के एक्सप्लेनेशन चाहिए तो प्लेलिस्ट में जाइए, बिल्कुल आपको सारा एक्सप्लेनेशन एक जगह मिल जाएगा। और प्लीज़ सब्सक्राइब the channel. और क्या बोलूँ, चलिए आगे आगे शुरू करते हैं आज का explanation. Now meet thy fate incensed Belinda cry. ठीक है, तो बेलिंडा जैसे ही आ, आ, देखती हैं बैरन को, वो बहुत ही फ्यूरियसली उसकी तरफ आगे बढ़ती है और आ, बहुत ही एग्रेसिव होके वो बोलती है कि अब तुम अपने डूम को देखोगे, ठीक है, अपने फेट को देखो, तुम्हारा फेट तुम अपने डूम से मिलने जा रहे हो, मीट your डूम, ऐसे करके वो उसकी तरफ बढ़ती है। और वो साइड से अपना जो बॉडकिन है, एक तरीके का हेयर क्लिप होता है, तो बॉडकिन वो निकालती है और उसको मारने के लिए Belinda and drew a deadly bodkin from her side, वो अपने साइड से वो बॉडकिन निकालती है और वो बैरन को मारने की मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ती है। The same his ancient personage to deck. अब ये जो बॉडकिन, अब ये जितना भी एक्सप्लेनेशन आप देखेंगे ये पूरा बॉडकिन को एक्सप्लेन किया गया है कि उसका जो बॉडकिन जिससे वो मारने जा रही है बैरन को, it was not a simple bodkin, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वो क्या है, वो किस तरीके से बॉडकिन के रूप में रीशेप्ड हुआ है, उसी की पूरी स्टोरी इन बाकी जो लाइन है उसमें दिया है। ठीक है, the same his ancient personage to deck, ये उसका ख़ानदानी बॉडकिन है एक तरीके से आप ये कहिए। कैसे, her great great grandsire wore about his neck, उसके ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर ने उसको अपने गले में पहना था, मतलब वो उनके गले का हार हुआ करता था या उनका जो ऑर्नामेंट हुआ करता था। Three seals rings, uh, which after melted down formed a vast buckle for his widow's gown. तो इसके जो ग्रेट ग्रैंडफादर की जो वाइफ थी, उनके डेथ के बाद, उनके ग्रैंडफादर के डेथ के बाद उस उनके जो वो वो जो ऑर्नामेंट वो गले में पहनते थे, थ्री सील रिंग्स, उसको उन्होंने मेल्ट किया गया, उसको रीशेप किया गया उनके विडो के बकल के रूप में। ठीक है, वो अपने गाउन, जो उनका विडो गाउन था, उसका जो बकल था वो उनके हस्बैंड के ऑर्नामेंट जो थ्री सील रिंग्स था गले में वो पहनते थे, उसको मेल्ट करके बनाया गया। तो फिर सबसे पहले वो रीशेप होके बकल बना। उसके बाद her infant grand mom grand mom whistle next it grew.
फिर क्या हुआ, जैसे इनकी ग्रेट ग्रैंड मदर आई तो उस, उनके लिए उसको फिर वापस रीशेप किया गया और विसल के रूप में बनाया गया। उसके बाद the bell she giggled and and whistle blew, ठीक है। और फिर उसके बाद उसको रीशेप किया गया एज ए इन्फेंट के, इन्फेंट के जो इन्फेंट बच्चे होते हैं जो उनको विसल, उनको ब्लो करने के लिए कि किस तरीके से वो बेल रिंग करेंगे, उन बच्चों को खिलाने के लिए जिंगल बेल जैसा उसको बनाया गया, ठीक है। उसके बाद वापस उसको मेल्ट किया गया और उस जो बेलिंडा की मदर हैं उनके हेयर का बॉटकिन वो बना, ठीक है। अब, अब जो है उस बॉटकिन को बेलिंडा अपने हेयर में पहनती हैं और उसी बॉटकिन से वो निकली थी आ, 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 इसको बैरन को मारने के लिए। तो ये जो पूरा आ, आपने अभी देखा वो ये कि उसने बेलिंडा ने अपने उस बॉटकिन को हाथ में लिया जो कि उसका ख़ानदानी, मतलब ख़ानदानी हर परिवार के हर सदस्य का उस में उसको उसने पहन रखा है और फिर उसी से वो अटैक करने के लिए बैरन पे बढ़ती है, ठीक है। Boast not my fall, he cried insulted foe, thou by some, some other shalt be laid as low, not nor think to die dejected my lofty mind. All that I dread is leaving you behind, rather than so, ah let me still survive and burn in Cupid flame, but burn alive. अब यहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही वो बढ़ती है आगे बैरन की तरफ, तो बैरन बहुत तेज़ी से चिल्लाता है, शाउट करता है और कहता है, don't, do not feel proud of your victory over me, ठीक है। ओ मतलब इंसल्टिंग ओपोनेंट, ठीक है। वो कहता है बोस्ट not my fall, मेरे हार पे तुम खुश मत हो। बैरन चिल्लाता है बेलिंडा को देख के, ओ इंसल्टिंग फो, मेरे इंसल्टिंग ओपोनेंट, तुम मेरे, मेरे हार को देख के, मेरे फॉल को देख के खुश मत होइए, विक्टोरियस मत फील करिए। Thou by some other shalt be laid as low, एक होता है ना जस्ट जैसे कि तुमने मुझे डिफीट किया बाय रिजेक्टिंग my love, तुमने मेरे प्यार को रिजेक्ट किया और उस तरीके से तुमने मुझे हराया, उसी तरीके से कोई, कोई मैन आएगा जो तुम्हारे भी प्यार को रिजेक्ट करेगा, जैसा तुमने मेरे साथ किया आ, उसी तरीके से तुम्हारे साथ भी होगा। Nor think to die deject, dejected by lofty mind. तो वो फिर वो कहता है कि नॉर शुड यू थिंक कि मेरे जो noble mind, that my noble mind is filled with sorrow at the thought of death. ये मत सोचो कि मैं, मेरा जो दिमाग है या मेरा जो दिल है वो ये सोच के दुखी है कि मैं, uh, मैं मेरी डेथ हो जाएगी या डेथ के बारे में सोच के मैं दुखी नहीं हो रहा हूँ।
Uh, अब क्या कहता है, all that I dread is leaving you behind. मुझे जो तकलीफ़ है, मैं डर इस वजह से ला रहा हूँ कि मैं, uh, that I am leaving you behind to be courted by others, कि तुम, तुमको मैं छोड़ रहा हूँ और तुम, uh, तुमको बाकियों के लिए मैं छोड़ रहा हूँ। Rather than so ah let me still survive. तो वो कहता है कि मैं तुमसे अपील करता हूँ कि let me live and burn in the fire of love and burn in Cupid's flame. Love के फायर में मुझे जलते रहने दो, मुझे ज़िंदा रखो, and flame but burn alive. तो वो कहता है let me, let me remain alive and burn in this fire rather than killing me. मुझे तुम प्यार में ज़िंदा रहने दो, ठीक है, मैं उस तकलीफ़ को बर्दाश्त करना चाहता हूँ, उस तुम्हारे रिजेक्शन को मैं फेस करना चाहता हूँ, मैं उसके, उसके साथ में जीना चाहता हूँ, तुम्हारे रिजेक्शन के साथ में जीना चाहता हूँ, मुझे मारो मत, ठीक है। तो ये अब तक का एक्सप्लेनेशन है। अगर आपको कुछ लगता है इसमें डाउट तो जाहिर सी बात है कमेंट सेक्शन ओपन है, आप अपनी बात वहाँ रख सकते हो। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार, <laughs> थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाता है और कुछ नहीं। सो, uh, नेक्स्ट वीडियो तक टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्टे ब्लेस्ड, थैंक यू।